हेलो ऑल ऑफ यू, आज मैं इस वीडियो के अंदर जितने भी लॉ ग्रेजुएट्स हैं और जो एक्सपीरियंस एडवोकेट्स हैं और जो अपने फ्रेश है जिनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है और जिनके पास एक्सपीरियंस है और जिनके पास बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है, उन तीनों कैटेगरी लोगों के लिए IBPS Institute of Banking Personnel Selection के अंदर जहां पे आपको लॉ ऑफिसर्स के लिए अपॉइंट करा जाता है बैंक्स के अंदर, आपको ये पता होगा आईबीपीएस की जो हमारी वैकेंसीज निकलती है उसमें केवल और केवल बैंक के अंदर आपको नौकरी दी जाती है। सरकारी नौकरी होती है, अच्छा पे स्केल होता है, बहुत अच्छी सैलरी होती है, एग्जाम भी होता है इसका, नेगेटिव मार्किंग भी होती है। फ्रेशर जो बच्चा होगा जिसने llb डिग्री अपनी पूरी कर ली होगी उसके लिए भी वैकेंसी है। जो एक्सपीरियंस होगा दो साल का जिसके पास एडवोकेट का एक्सपीरियंस होगा वो भी अप्लाई कर सकता है, पांच साल का जिसके पास एक्सपीरियंस होगा वो भी अप्लाई कर सकता है। तो इन सारी चीजों के बारे में आज हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे ताकि आपको क्लियर एक एक चीज हम बता सके। तो सबसे पहली बात ये ना हमारा 66 पेजेस का नोटिफिकेशन है, लेकिन हमारे लिए काम के पेज कौन से, एक तो पेज नंबर 7, पेज नंबर 14 और पेज नंबर 15, पेज नंबर 20, पेज नंबर 21, पेज नंबर 29 और पेज नंबर 37 एंड पेज नंबर 44। ये सब पेजेस हैं जो हमारे काम के हैं। बाकी अदर इंफॉर्मेशन दे रखी है, आप इस वीडियो के अंदर आ, मुद्दे की बात जो आपको बताने वाला हूं कि आप उसको आ, पता करने के बाद दिमाग में क्लियर हो जाएगा भाई मैं इसके लिए अप्लाई करूं या ना करूं, कब अप्लाई कर सकता हूं, क्या एलिजिबिलिटी रहेगी, कौन सा मुझे पेपर देना होगा और इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, एज लिमिट क्या होगी, मेरे को रिलैक्सेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स मेरे को अपने पास रखने पड़ेंगे। इन सारी चीजों के बारे में इन पेजेस में हमारे को पता लग जाएगा और एक सेटिस्फैक्ट्री हमारे दिमाग में क्लियर रहेगा मैं एलिजिबल हूं या नहीं हूं। ठीक है, क्लियर है। चलो मुद्दे पे आते हैं। इसके अंदर सबसे पहली बात हमारे को पेज नंबर सेवन ओपन अप करना है। ये जो सारी बातें हैं आपको पता रहेंगी। देखो ये बैंक्स के नाम है, कौन कौन से बैंक्स यहाँ पे इन्वॉल्व रहेंगे आपके आईबीपीएस के पेपर क्लियर करने के बाद जब आपका सिलेक्शन होगा उसके अंदर। तो यहाँ पे आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आ गया। यहाँ पे हम बात करेंगे एज लिमिट के। एज लिमिट के ना हम अगर बात करें, ये वाला पोर्शन हमारा रहेगा एज लिमिट का। तो इसमें 21 साल का कोई भी बच्चा है ना वो अप्लाई कर सकता है। मैक्सिमम 32 साल का कोई होगा तो वो भी अप्लाई कर सकता है। लेकिन यहाँ पे एज लिमिट के अंदर रिलैक्सेशन भी है, जैसे मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था। ठीक है जी, अब हम आगे चलते हैं, फिर आगे मुद्दे की बात समझते हैं आगे। ठीक है, चलो ये अपना रिलैक्सेशन की बात आ गई। जैसे मैंने कहा था अगर आप शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब्स में हो पांच साल, तीन साल, दस साल, ठीक है, और ये पांच साल का ये भी एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे वो मिला हुआ है। और हाँ, जो लोग विडो हैं, डिवोर्स्ड हैं, उनके लिए भी यहाँ पे रिलैक्सेशन है। ठीक है, थर्टी एट उम्र तक का, थर्टी फाइव एज लिमिट तक का, ठीक है, याद रखिएगा। थोड़ा सा कम दिया हुआ है but as usual relaxation relaxation होता है, बहुत लोगों के यहाँ पे मन में डाउट रहते हैं। अब हम पेज नंबर 14 पे आ जाते हैं। जैसे मैंने आपको पेज नंबर अभी ऊपर लिखवाए थे ना, ये नोट डाउन कर लेना, जब आप वीडियो देख लोगे नोटिफिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा, अप्लाई कैसे करना है उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको दे दूंगा। देखो हम फोर्टीन पेज नंबर पे आ गए हैं। यहाँ पे हमारे को एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करी हुई है। जैसे मैंने आपको कहा था ना कि फ्रेशर कोई भी अपना लॉ ग्रेजुएट है वो अप्लाई कर सकता है। भाई वो अप्लाई केवल इन इस पोस्ट के लिए करेगा, office scale one assistant manager के लिए। तो यहां पे देखो आप पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस यहां पे कोई भी नहीं मांगा हुआ है, तो नो एक्सपीरियंस यहां पे आपको मांगा, मतलब कोई भी एक्सपीरियंस यहां पे जरूरत नहीं है। अब यहां पे क्या होगा, आपके पास बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए। अब बैचलर्स की डिग्री में आपसे एरिया मांगा गया कौन कौन से अंदर, ये सारे प्रेफरेंस है। तो यहां पे देख रहे हो लॉ, तो इसीलिए यहाँ पे आपको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है और कोई भी लॉ ग्रेजुएट वाला व्यक्ति होगा, बच्चा होगा, तो वो अपना आईबीपीएस का पेपर अपना असिस्टेंट मैनेजर के लिए अप्लाई कर सकता है, जो कि अपने आप में बहुत बढ़िया अपनी पोस्ट रहेगी। और यहाँ पे क्या बता रखा है कि भाई आपको ना कंप्यूटर की नॉलेज अच्छी खासी होनी चाहिए, ठीक है, डिजायरेबल है, ठीक है। डिजायरेबल का मतलब मैंने अपनी, अगर आपने मेरी अदर वीडियोस देखी है तो डिजायरेबल के अंदर मैंने मतलब क्लियर बताया हुआ है। डिजायरेबल का अगर आता है आपको कंप्यूटर तो बढ़िया है, नहीं आता तो अपने एग्जाम के ऊपर फोकस करना, जो आपसे एग्जाम पूछा जाएगा। और यहाँ पे अगर हम और मुद्दे की बात करें, यहाँ पे तो एक्सपीरियंस नहीं है, तो आपको एक दिमाग में तो क्लियर हो गया लॉ ग्रेजुएट्स वालों के लिए कि मैं अप्लाई कर सकता हूँ आईबीपीएस के पेपर के लिए, ठीक है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बहुत बड़ी अपडेट के बारे में बताना चाहूंगा। मैंने आप लोगों के लिए दो दिन के लिए ऑफर निकाला हुआ है सेवनटीन्थ एंड एटीन्थ जून के लिए, जिसमें आप लोग जो है अगर CPC का बैच ज्वाइन करना चाहते हो, जिसमें आप लोगों को पता होगा मैंने अपना CPC का बैच अभी लॉन्च करा हुआ है, तो ये दो दिन के लिए ऑफर है जिसमें मैं आप लोगों को केवल लिमिटेड बच्चों के लिए, पंद्रह बच्चों के लिए मैं केवल ये ऑफर लेकर आया हूं। अगर आप उन पंद्रह बच्चों में से आ, सही टाइम पे, तो आपको डायरेक्ट सीधे तौर पर फ्लैट सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। और ये ऑफर केवल और केवल पंद्रह बच्चों तक के लिए है, पंद्रह बच्चे ही केवल एनरोल्ड कर सकते हैं। और जिन लोगों को लगता है कि यार मेरे लिए CPC बहुत वीक है, Limitation एक्ट बहुत ज्यादा वीक है, तो ये आप लोगों के लिए मैं एक्सक्लूसिव बैच लेकर आया हूं, जिसके अंदर मैं आपको कंप्लीट आपको जो है CPC पढ़ाऊंगा। इसमें आपको मिलेगा क्या क्या, देखो आपको लाइव एंड Recorded Classes देखने को मिलेगी, CPC के जो लेटेस्ट अमेंडमेंट्स आ रखी हैं, Limitation के अंदर जो लेटेस्ट अमेंडमेंट्स आ रखी हैं, Case Laws के साथ में वो आपको मटेरियल प्रोवाइड कराया जाएगा। Topic Wise आपके टेस्ट हुआ करेंगे, Topic Wise आपको नोट्स मिलेंगे, और जो नोट्स मिलेंगे वो आपको इंग्लिश लैंग्वेजेस में मिलेंगे। और जो नोट्स होंगे ना वो एक ऐसे ही बस मैटर नहीं होगा, उसके अंदर मैंने आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा मेहनत करके क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्म के अंदर आपके लिए नोट्स मैंने प्रिपेयर करे हुए हैं कि मेंस के अंदर कोई क्वेश्चन आएगा ना इस टॉपिक के रिलेटेड, तो उसका आंसर मैं कैसे लिख पाऊंगा, तो मैंने आपका जो मेंस के अंदर कैसे आंसर राइटिंग होती है इसका भी दिक्कत परेशानी वो भी सॉल्व करवा दी है। और जो क्लास की हमारी लैंग्वेज होगी प्रेफरेंस वो हिंदी में होगी मेजरली, थोड़ा बहुत जो होता है हमारा बेरक की लैंग्वेज जो होती है हम उसको इंग्लिश में डिस्कस भी करते हैं। और Recorded Classes भी आप देख सकते हो, हमारा बैच लगभग ढाई महीने के अंदर कंप्लीट हो जाएगा मोस्ट प्रोबेबली, थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। और आपको जो Recorded Classes देखने को मिलेंगी, बाई चांस जब हमारा बैच कंप्लीट हो गया है, आपको कोई डाउट आता है तो आपको Recorded Classes देखनी है, तो एक साल तक की वैलिडिटी आपको वैसे ही मिल रही है, तो आप एक साल तक की अपनी वैलिडिटी ले सकते हो। और जितने भी लोग अपने judiciary exams जो अपकमिंग है उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, सबसे बेस्ट मैंने आपके लिए ऑफर निकाला हुआ है, तो आप अपनी प्रिपरेशन अपना CPC के अंदर, Limitation के अंदर कंप्लीट अपना पकड़ बना सकते हो। जितने भी लोगों को परेशानी है अपना CPC के अंदर आप लोग बैच ज्वाइन कर सकते हो, सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट, तो आपको sixty percent discount approximately thirty two hundred आपको पे करने पड़ेंगे। इसमें आपको ये सारी की सारी फैसिलिटीज देखने को मिलेगी। तो ज्यादा देर ना करते हुए आप लोगों को जो अच्छा लगे आप कर सकते हो। Link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर अपने एप्लीकेशन का Iphone Users के लिए भी एंड्रॉइड यूजर्स के लिए भी Link डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाला हुआ है, चेक जरूर करेगा और बैच ज्वाइन जरूर करिएगा। ये बत, ये बताता नहीं है कोई भी, क्योंकि आपको खुद नोटिफिकेशन बारीकी से पढ़नी पड़ती है। अब इसके अंदर दूसरी बात करें तो ये एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट्स के लिए, इनके लिए आपको मैनेजर की पोस्ट मिलेगी, जनरल बैंकिंग ऑफिसर के एक दर्जा मिलेगा, उसके अंदर आप मैनेजर बनोगे। अब यहाँ पे क्या आपके पास बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए और लॉ यहाँ पे भी लिखा हुआ है। अब यहाँ पे एक और बात कर दी है कि आपके पास अगर एक्सपीरियंस है ना दो सालों तक का, कि दो सालों का आपके पास एज एन एडवोकेट का एक्सपीरियंस हो, बैंकिंग के अंदर आप law officer के तौर पे अपना काम काज कर रहे हो, तो मिनिमम दो साल का यहाँ पे मैंडेटरी है और बहुत जरूरी है। आपकी llb खत्म हो जाने के बाद, ऐसा नहीं है कि आप थर्ड ईयर में थे, फोर्थ ईयर में थे, तब आप कहीं पे इंटर्नशिप करने लग गए, तब आप वहां पे काम करने लग गए, तो जब आते आते आपके पांच साल की llb पूरी हुई होगी या तीन साल की llb पूरी हुई होगी, तो आपको एक्सपीरियंस दो साल का हो गया होगा, वो कैलकुलेट नहीं होगा। डिग्री खत्म हो जाने के बाद का यहाँ पे एक्सपीरियंस आपसे मांगा हुआ है। चलो जी, अब यहाँ पे हम और बात कर लेते हैं।
ये उछल कूद क्यों कर रहा है? चलो अब यहाँ पे बात आ जाती है हमारे स्पेशलाइज्ड ऑफिसर्स की। तो ये थोड़ी सी एक हाई लेवल की पोस्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे स्पेशलाइज्ड ऑफिसर्स हमारे मैनेजर की पोस्ट मिलेगी आपको। यहाँ पे भी आपसे जो है लॉ की डिग्री मांगी गई है। ये रहा ना लॉ ऑफिसर का, देखो यहाँ पे आपके पचास परसेंट मिनिमम एलएलबी में होने चाहिए और आपके पास दो साल का एज ए प्रैक्टिसिंग एडवोकेट के तौर पे आपने काम करा हो या law officer अपने बैंक के अंदर काम करा हो वगैरह वगैरह, मिनिमम दो साल का मैंडेटरी है। और एलएलबी खत्म हो जाने के बाद, अब वो तीन साल वाली एलएलबी है या पांच साल वाली एलएलबी है, दोनों यहाँ पे एलिजिबल होंगे, याद रखना। बट एक्सपीरियंस यहाँ पे ध्यान रखना है। और जो लोग फ्रेश, फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं उनको मैंने क्लियर तौर पर बता दिया है, ठीक है। अब हम अपने पेज नंबर पे आ जाते हैं। हमने सेवन पढ़ लिया, फोर्टीन पढ़ लिया, अब फिफ्टीन पेज नंबर पे आ जाओ एक बारी। फिफ्टीन पे, हाँ ये रहा फिफ्टीन पेज नंबर, फिफ्टीन नंबर मतलब यही वाला था, ठीक है। अब आ जाओ twenty page number, twenty page number twenty. अब यहाँ पे क्या है कि अभी हमारे जो fresh law graduates थे जिनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है वो भी अपना आईबीपीएस का पेपर दे सकते हैं, तो उनको ये वाला एग्जाम अपना देना पड़ेगा, ठीक है। हाँ ये वाला जिसमें आपको रीजनिंग का पेपर होगा, आपका कंप्यूटर नॉलेज होगी, फाइनेंशियल अवेयरनेस होनी चाहिए, English, Hindi, quantitative aptitude and data interpretation का आपका पेपर होगा। दो घंटे का आपको ये पेपर देना पड़ेगा जिसमें चालीस क्वेश्चन होंगे, ठीक है, और पचास नंबर बीस नंबर ये आपका बाइफर्केट करके बीस दो सौ मार्क्स का आपका जो है ये पेपर कराया जाएगा। आप इसमें जो, जो भी स्कोर करोगे उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। याद रखना यहाँ पे आपको मिनिमम कट ऑफ लानी जरूरी है, तब जाके आपकी दूसरी स्टेज का दरवाजा खुलेगा अपना सिलेक्शन के लिए। अगर आप इसमें क्वालिफाई नहीं करोगे, मिनिमम कट ऑफ मार्क्स नहीं लेकर आओगे तो सॉरी आप वहीं से बाहर हो जाओगे। देखो ये लिखा है ना, नेगेटिव मार्किंग में पेनल्टी लगेगी, ये देखो जीरो पॉइंट टू फाइव यानी कि वन फोर्थ, वन फोर्थ बोल लो या जीरो पॉइंट टू फाइव बोल लो, बात एक ही है, चार क्वेश्चन पे एक नंबर कटेगा ही कटेगा, ठीक है। चलो हम आगे चलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अप्लाई करने का डेट क्या है कि मैं कब तक अप्लाई कर सकता हूँ। देखो एप्लीकेशन फॉर्म जो है ना पहली जून से ओपन अप हो चुके हैं और इक्कीस जून आपकी आखिरी डेट है, यानी कि तीन चार दिन, दो तीन दिन बचे हैं आपके पास फॉर्म भरने के लिए। एंड थर्टी सेवन पेज नंबर पे आती है। देखो फीस का अपना मैंने आपको बता दिया, फीस कितने रुपए की लगेगी, अभी वन सेवेंटी फाइव है, देखिए मैंने डेढ़ सौ बताया, वन सेवेंटी फाइव और एट फिफ्टी हर किसी कैटेगरी में, ठीक है, रिजर्व हो या नहीं हो वगैरह वगैरह। अब आपका जो है इसके अंदर प्रीलिम्स के लिए आपको अपना तैयारी करनी है, प्रीलिम्स का आपका एग्जाम होगा और फिर मेंस का एग्जाम ना आपका जो प्रोफेशनल वाले हैं ना जिनके पास दो साल या पांच साल का एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट है उन लोगों के लिए आपका मेंस होगा, बाकी जो फ्रेशर्स है उनके लिए मेंस नहीं होगा, डायरेक्ट प्री के बाद में आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है। ये बात इसमें मेंशन करी हुई है। और ये अपनी हाँ ये चीज के लिए मेरा इंपॉर्टेंट एक पर्सपेक्टिव था जो मैंने थर्टी सेवन पेज नंबर लिखा था ना इस चीज के लिए। देखो ये फॉर्म भरने की डेट हो गई, ये आपका एप्लीकेशन अपना फीस पे करने की डेट हो गई, ये आपका एक प्री एग्जाम ट्रेनिंग का एक स्लॉट होगा जिसमें आप एज्यूम कर पाओगे कि यार प्री के एग्जाम मेरे कैसा होगा, कैसे क्वेश्चंस आएंगे, तो एक ऑनलाइन आपका पोर्टल दिखाएंगे इस तारीख को और ये भी इस तारीख को, ठीक है, सत्रह जुलाई से लेकर बाईस जुलाई तक। फिर आपका एडमिट कार्ड आएगा आपका जुलाई या अगस्त के अंदर, डेट अभी मेंशन नहीं करी हुई है, टेंटेटिव डेट्स रहेंगी। फिर आपका एग्जाम हो जाएगा अगस्त के अंदर और जो एग्जाम होगा प्रीलिम्स का उसका रिजल्ट आ जाएगा आपका सितंबर के अंदर। ये सीधा इन्होंने सिंपल एक ट्रांसपेरेंसी आपको दिमाग में सेट करने के लिए इन्होंने सब कुछ डेट्स मेंशन कर दी है, ठीक है। ये लॉ के लिए जो लोग हैं अपना ये वैकेंसीज के लिए अपना अप्लाई कर सकते हैं, ये सारे बैंक्स इन्वॉल्व है। देखो मैं देखा हूं अट्ठारह पोस्ट है यहाँ पे, प्लस आपके अंदर अदर लेवल के अंदर जाओगे तो टोटल चौबीस पोस्ट है, और अगर फ्रेशर्स के लिए जाओगे वहां भी आपकी अच्छी खासी पोस्ट देखने को मिल जाएगी। तो जो बच्चा कैपेबल होगा ना, अगर एक पोस्ट भी होना यार, देखो एक पोस्ट भी हो, आपको एक सीटी तो चाहिए, आपके अंदर काबिलियत है एग्जाम निकालने की और बच्चों से, तो ऑब्वियसली आप हायर होंगे ही होंगे। तो कभी भी वैकेंसीज को लेके ये जज मत करना कि मैं अप्लाई करूं या ना करूं। अप्लाई करने के लिए आपको अपने अंदर झांकना पड़ेगा कि यार मेरे अंदर कैपेबिलिटी है, मैं एग्जाम निकाल सकता हूं या नहीं निकाल सकता हूं। तो ये चीज का ध्यान जरूर रखिएगा। तो ये सब चीजें थी, ये नोटिफिकेशन थी। तो जितने भी लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो ये आप लोगों के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है आईबीपीएस के अंदर जो अपनी लॉ ऑफिसर्स की अपनी पोस्ट आती रहती है, तो जितने भी लोग इंटरेस्टेड हैं और जो लोग एलिजिबल हैं मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। और जो फ्रेशर्स हैं वो अप्लाई करेंगे या नहीं, जो जिनके पास एक्सपीरियंस है वो अप्लाई करेंगे या नहीं, आप दोनों कैटेगरी किसी भी कैटेगरी में आते हो कमेंट बॉक्स के अंदर एक बार पॉइंट ऑफ व्यू अपना जरूर बता दीजिएगा कि आपने अपना फॉर्म भर दिया है, अप्लाई कर दिया है और सिलेबस आपका प्रिपेयर्ड है, क्योंकि आपके पास दो ढाई महीने आराम से है, अपना सिलेबस आप प्रिपेयर अच्छे से कर सकते हो, रिवीजन कर सकते हो, कुछ टॉपिक नहीं आता है शुरू से शुरुआत कर सकते हो, ताकि आपका एक बेस बन जाए और अपना अपनी तैयारी आपकी सॉलिड बन पाए। याद रखिएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर जरूर करेगा, लोगों को अवेयरनेस के तौर पर जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।